ये है बी टीवी नेट्वर्क और आप देख रहे हैं जैपूर में सबसे ज्यादा देखा जाने वाला चैनल बी टीवी निउस खबर सिंदगी की गरीब और असहाई लोगों की सेवार्ट यू तो कई संस्थाय मौजूद है लेकिन एक संस्था ऐसी भी है जिसमें युवापीडी समाज सेवा कर अपना दायत्वन निभा रही है ये संस्था है जैपूर पिंक सिटी राउंटेबल राउंटेबल संगठन की देश भर में ध गावों में सरकारी जमीन पर ये संगठन स्कूल भवन के निर्मान के साथ साथ कंप्यूटर पानी बिश्ली चैसे बुनियादी सेवा मुहिया कराता है जैपूर पिंक सिटी राउंटेबल संस्था जैपूर में परशुरामद्वारा और खेजरोली में प्राइमरी स्कूल भवन का निर्मान करवा चुका है हो जाते हैं स्कूलों के इंफरा स्ट्रक्चर की नीड होती है वहां हम जाते हैं स्कूल है क्लास्रूम है ट्वालेट ब्लॉक है और पीने के पानी के लिए जगह है खेलने की जगह है इनको हम बना के देते हैं सरकार की ही होती है नॉमली हम लोग सरकारी स्कूलों में करते ह स्ट्रक्चर तैयार करके देते हैं, हम क्लास्रूम बना देते हैं, उनके जो क्लास्रूम होते हैं, उनके अच्छे हवादार क्लास्रूम होते हैं, बड़े होते हैं, उनके अंदर और ज़रूरते होती हैं, जैसे प्रॉपर टॉयलेट चाहिए होते हैं, लड़कों के लिए, वो बना के देते हैं, पानी की समस्या होती है, तो पानी के लिए त्यूवेल को द्वाना आए एक टेबल में हमोवन 15 से 25 मेंबर्स तक होते हैं, तो इस तरीके से करीब 2,000 मेंबर्स राउंड टेबल इंडिया में हैं, अलग-अलग टेबल्स के अंदर, राजस्तान में जैप में जैपूर में हैं, एक बीलवाडा में हैं, हुदैपूर में हैं, और करीब 80 मेंबर्स राजस्तान में हैं, राउंड टेबल इंडिया का, वो है फ्रीडम त्रू एडिकेशन, जिसके अंदर हम प्राइमरी स्कूल बनाते हैं, और मेरी टेबल, जैपूर पिक सिटी राउ हम लोगों ने दो स्कूल बनाए हैं, सरकारी स्कूल, एक खेजरोली गाओं में और एक जलमेहल के सामने परशुरांगवारा में